Hello viewers, agroclimatic zones of Rajasthan के पार्ट टू के वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरह के क्वेश्चन इस टॉपिक में से डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आते हैं। इसके साथ ही हम पिछले पार्ट में कुछ बचा हुआ जो भाग है एग्रोक्लाइमेटिक जोन का, वो भी डिस्कस करने वाले हैं कि रेनफॉल हमारा बच गया था, वो हम डिस्कस करेंगे इसमें। स्वागत है आप सब लोगों का learn with doctor Kavita YouTube channel पर। तो चलिए आज का पार्ट टू का वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने, हम ये जान लेते हैं कि पिछले पार्ट में हमने क्या-क्या डिस्कस किया था। तो पिछले पार्ट में हमने जोन का नेम एंड कौन-कौन सा डिस्ट्रिक्ट किस किस जोन के अंडर आता है ये हम डिस्कस कर चुके हैं। आज के वीडियो में हम सबसे पहले रेनफॉल डिस्कस कर लेंगे कि कौन से जोन में कितना रेनफॉल आता है एंड उसके बाद किस टाइप के क्वेश्चन इस agroclimatic zones of Rajasthan topic में से आपको मिल सकते हैं डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, वो हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जो जोन फर्स्ट है, जोन फर्स्ट का ए बी एंड सी तीनों का रेनफॉल 100 टू 300 मिलीमीटर है। एंड अगर बात करें जोन सेकंड की, जोन सेकंड का ए एंड बी दोनों में रेनफॉल 300 से 500 मिलीमीटर है। एंड जो जोन थर्ड है उसका भी जोन थर्ड का ए एंड बी दोनों में रेनफॉल 500 टू 600 मिलीमीटर है। नेक्स्ट फोर्थ ए का 500 टू 700, क्योंकि ये सब ह्यूमिड है तो इसका ह्यूमिड वाले से थोड़ा सा कम है। फोर्थ बी का 600 से 750 एम एम एंड जो जोन फिफ्थ है जो कि ह्यूमिड साउथ वेस्टर्न प्लेन है उसका रेनफॉल सबसे ज़्यादा मोर देन 750 एम एम है। और जो झालावाड़ है जोन फिफ्थ में जो स्थित है वहाँ सबसे अधिक रेनफॉल होता है। तो ये था रेनफॉल के बारे में कि कौन से जोन में कितना रेनफॉल रहता है, क्या अमाउंट रहता है रेनफॉल का, वो हमने डिस्कस कर लिया। डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट्स हम ऑलरेडी पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। मैं यहाँ आई बटन में लिंक दे दूँगी, अगर आपने फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है तो आप वहाँ जाके देख लीजिए। और ये सब मैंने एक ही टेबल में यहाँ बना दिया है, अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, आपको काफ़ी यूज़फुल होने वाला है रिवाइज़ करने के लिए। अब हम बात कर लेते हैं कि इनमें किस टाइप का क्वेश्चन आ सकता है। सबसे पहले टाइप का क्वेश्चन रहेगा किस जोन को किस नाम से जाना जाता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। जैसा जैसे क्वेश्चन में दे देंगे which one of the following is first B agroclimatic zone of Rajasthan. आपको वहाँ डिफरेंट ऑप्शंस दे देंगे जैसे arid western plain, irrigated north western plain, hyper arid पार्शियल इरिगेटेड जोन या फिर फ्लड प्रोन वेस्टर्न प्लेन तो ये चार ऑप्शन दे दिए। तो इसमें हम हम सबको पता है कि फ़र्स्ट बी का नाम इरिगेटेड नॉर्थ वेस्टर्न प्लेन है तो हम उसे राइट कर देंगे। तो इस तरीके का क्वेश्चन आ सकता है कि किस जोन को किस नाम से जाना जाता है। इसके अलावा जो सेकेंड टाइप का क्वेश्चन हो हो सकते हैं, वो इस तरह के हो सकते हैं कि आपको रेनफॉल का पूछ लिया जाए, किसी, आपको किसी जोन का नाम दे दिया जाए एंड पूछ लिया जाए कि इसका रेनफॉल क्या रहेगा। तो आपको वो पता होना चाहिए क्योंकि रेनफॉल बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर है तो ये हमें याद होना ज़रूरी है। एंड इसके अलावा थर्ड टाइप का ऐसा हो सकता है कि जैसे आपको दो या तीन डिस्ट्रिक्ट का नाम दे दिया एंड आपसे पूछ लिया जाएगा कि these districts comes under which agroclimatic zone मतलब ये जो दो तीन डिस्ट्रिक्ट के नाम दिए हैं, ये कौन से एग्रोक्लाइमेटिक जोन्स में आते हैं? तो इस तरीके से आपका क्वेश्चन हो सकता है थर्ड टाइप का। जैसे फॉर एग्जांपल आपसे पूछ लिया श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ कौन से एग्रोक्लाइमेटिक जोन में आता है? तो उस, हो सकता है उसमें ऑप्शन हो first A first B first C इस तरीके से तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा फ़र्स्ट बी और हो सकता है वो जोन का नाम ही दे दें पूरा। तो अगर नो नाम दिया है तो हमारा आंसर हो जाएगा इरीगेटेड नॉर्थ वेस्टर्न प्लेन। तो इस तरीके के क्वेश्चन हो सकते हैं कि वो आपको डिस्ट्रिक्ट्स के नाम देके जोन का पूछ सकते हैं। एंड जो थर्ड टाइप के क्वेश्चन हो सकते हैं वो हो सकते हैं कि जैसे आपको किसी रिसर्च इंस्टीट्यूट का नाम दे दिया एंड आपसे पूछ लिया जाएगा कि ये कौन से जोन में स्थित है। तो उसके लिए आपको ये भी पता होना चाहिए कि वो जो पर्टिकुलर रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो कहाँ स्थित है एंड उसके बाद वो जो डिस्ट्रिक्ट आ रहा है वो कौन से जोन में आता है। तो इसके लिए आपको थोड़ा ज़्यादा नॉलेज होना चाहिए, होना पड़े, होगा तभी आप इसको करेक्ट कर पाएंगे। एंड इसके अलावा आपसे पूछ सकते हैं एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ का। राजस्थान में पांच एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ हैं, तो आपसे किसी का भी नाम दे के पूछा जा सकता है कि ये एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी कौन से जोन में आती है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो इस तरीके से आपसे डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन आ सकते हैं। और ये agroclimatic zones of Rajasthan बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसमें से आपको डेफिनेटली क्वेश्चन मिल ही जाएगा। अगर आपके सिलेबस में ये है तो आपको क्वेश्चन डेफिनेटली मिलेगा और यही टाइप्स हैं क्वेश्चन के, इन्हीं टाइप्स में से आता है मोस्टली। तो कुछ रिसर्च इंस्टीट्यूट का मैं आपको इस वीडियो में बता देती हूँ ताकि आपको थोड़ी हेल्प हो जाए एंड कुछ अगर इंस्टीट्यूट बच भी जाए हमारे डिस्कशन के बाद तो वो आप अपना अलग से इनलिस्ट कर लीजिएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं central arid zone research institute, CAZRI जिसको बोलते हैं शॉर्ट में, वो जोधपुर में स्थित है और हम जानते हैं जोधपुर फर्स्ट ए जोन में आता है, तो ये काजरी भी फर्स्ट ए में आएगा। सिमिलरली जोधपुर में ही एरिड फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट भी है, तो वो भी फर्स्ट ए में आ जाएगा। इसके अलावा फर्स्ट ए में आता है बाड़मेर, तो बाड़मेर में भी एक इंस्टीट्यूट है बाजरा अनुसंधान संस्थान, बाजरा अनुसंधान संस्थान वो भी बाड़मेर में ही है, तो वो भी फर्स्ट ए में आ जाएगा। इस तरीके से आपको अगर इंस्टीट्यूट की लोकेशन पता होगी तो आप उसका आंसर बहुत ईजीली कर सकते हैं। अब बात करते हैं central institute of arid horticulture C I A H. C I A H कहाँ है? बीकानेर में। तो बीकानेर कौन से में आता है? फर्स्ट सी में। तो इस, इसका आंसर हो जाएगा कि C I A H is located in first C. Similarly Bikaner में दो और इंस्टीट्यूट भी हैं, uh, दो और रिसर्च सेंटर हैं। एक तो है N R C C, national research centre on camel, वो भी बीकानेर में है, और एक national research centre on equines, वो भी बीकानेर में है। हालांकि ये सब सेंटर है, मेन सेंटर इसका हिसार में है, बट क्योंकि हम राजस्थान के बारे में बात कर रहे हैं तो इक्वाइंस का ओनली बीकानेर में है, तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा कि फर्स्ट सी जोन में। इसके अलावा directorate of rapeseed mustard, directorate of rapeseed mustard research कहाँ है? सेवर भरतपुर में। और भरतपुर कौन से जोन में आता है? थर्ड बी में। तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा थर्ड बी। सिमिलरली हमारा RARI, Rajasthan agriculture research institute, Durgapura Jaipur में है और जयपुर थर्ड ए में आता है। इसके अलावा थर्ड ए में दो और इंस्टीट्यूट भी आते हैं। एक तो है national research centre on seed spices जो कि तबीजी अजमेर में है, वो भी थर्ड ए के अंदर ही आएगा। एंड जो central sheep and wool research institute है अविका नगर टोंक में, वो भी थर्ड ए के अंदर ही आएगा। तो इस तरीके से बहुत सारे हमारे इंस्टीट्यूट हैं जो डिफरेंट जोन्स में हैं और हमें याद होने चाहिए। इसके अलावा जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपसे यूनिवर्सिटी का पूछ सकते हैं, जैसे पूछ लिया कि M P U A T Udaipur कौन से जोन में आती है, तो M P U A T Udaipur fourth A zone में आती है। हालांकि उदयपुर फोर्थ ए और फोर्थ बी दोनों जोन में आता है, but M P U A T हमारी फोर्थ ए में आती है। सिमिलरली अगर S K R A U Bikaner का पूछ लिया जाए या फिर राजूवास बीकानेर का पूछ लिया जाए तो ये दोनों फर्स्ट सी में आएंगे। एंड uh, इसके अलावा हमारा S K N A U Jobner, Jobner क्योंकि जयपुर में है तो थर्ड ए में आएगा। इस तरीके से आपको लोकेशन इनकी याद होनी चाहिए। Agriculture university Jodhpur first A में आएगी क्योंकि जोधपुर फर्स्ट ए में आता है।
तो इस तरह से आपको पता होना चाहिए कि कौन सी हमारा इंस्टीट्यूट, कौन सी यूनिवर्सिटी, फर्स्ट ऑफ ऑल उसकी लोकेशन क्या है। अगर उसकी लोकेशन हमें पता होगी तो हमें पता रहेगा कि कौन से जोन में आएगा। तो इस तरीके से मैंने आपको कुछ इंस्टीट्यूट एंड यूनिवर्सिटीज़ का बता दिया है। जो छूट गए हैं उनको आप एक टेबल इनलिस्ट कीजिए एंड प्रिपेयर कीजिए। इसी तरीके के क्वेश्चन आएंगे आपके एग्ज़ाम में। एक बार हम रिकॉल कर लेते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपसे जोन का नाम पूछ लिया जाएगा। सेकेंड थिंग, पर्टिकुलर जोन का रेनफॉल पूछ लिया जाएगा। थर्ड चीज़, आपको डिस्ट्रिक्ट दे दिए जाएंगे एंड पूछ लिया जाएगा कि ये कौन से जोन में आते हैं। एंड फोर्थ चीज़, आपको किसी भी रिसर्च इंस्टीट्यूट का या फिर आपको किसी भी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का नाम दे दिया जाएगा एंड पूछ लिया जाएगा कि ये कौन से जोन में आते हैं। तो इस तरीके के क्वेश्चन ही हमारे agroclimatic zone में से बनते हैं। और हाँ, एक चीज़ जो मिस हो गई है यहाँ, आ, आपको पता होना चाहिए कि कौन सा agroclimatic zone स्मॉलेस्ट है एंड कौन, कौन सा वाला लार्जेस्ट है। तो लार्जेस्ट की बात करें तो फर्स्ट सी रहेगा, hyper arid partially irrigated zone. First C हमारा लार्जेस्ट रहेगा। एंड बात करें स्मॉलेस्ट की तो स्मॉलेस्ट रहेगा फोर्थ बी, फोर्थ बी हमारा स्मॉलेस्ट रहेगा। तो इस तरीके से आपको चीज़ें याद होनी चाहिए। इसके रिलेटेड क्वेश्चंस मैं नेक्स्ट जो वेडनेसडे वाली वीडियो है उसमें डाल दूंगी, आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। एंड जो फर्स्ट वीडियो है उसका आपको लिंक आई बटन में मिल जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, यूज़फुल लगा हो, लाइक करें, कमेंट करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू, जय हिंद।